दोस्तों स्वागत है एक और नए वीडियो के साथ। आज मैं लेकर आ गया हूँ कक्षा नाइन्थ S.S.T इतिहास पार्ट वन फ्रांसीसी क्रांति। तो प्रश्न पहला है, फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे? ये सबसे ज़्यादा एग्जाम में आता है, तो उसीलिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो सबसे पहले आप चैनल पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही प्रेस the all bell icon ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है, सबसे पहले हम लिखेंगे कि फ्रांसीसी क्रांति का जन्म कब हुआ। तो देखिए जैसे कि मैंने लिखा है कि सन सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति का जन्म हुआ था, जिसके निम्न कारण हैं। अब कारण कौन कौन से हैं, तो चलिए तो पहला बताता हूँ मैं आपको। कुछ विशेष समुदायों के विशेष अधिकार दिए जाते थे, जबकि जनसाधन वर्ग को कोई अधिकार प्राप्त नहीं था। देखिए क्या है पहला कि कुछ विशेष समुदायों के विशेष अधिकार दिए जाते थे, जबकि जनसाधन वर्ग को कोई अधिकार नहीं था। जनसाधन यानी जो जिसमें नीचे जाति के नीची जाति के लोग आते हैं और जो ऊँचे समुदायों के लोग हैं, ठीक है, जैसे कि बड़े बड़ी जाति के, तो उन्हें अधिकार दिए जाते थे। तो फ्रांसीसी क्रांति में यही था कि कुछ ऊँचे समुदाय जाति के लोग हैं उन्हें अधिकार दिए जाते थे और जो नीचे नीचे शादी नीचे जाति के वर्ग के लोग हैं उन्हें अधिकार नहीं दिया जाता था, प्राप्त नहीं था। अब मैं आपको दूसरा बताता हूँ। धर्म के मामले में पादरी भ्रष्ट थे तथा पूजा पाठ की बजाय राजदरबार में संयंत्र रहते थे। अब जो दूसरा है वो है धर्म के मामले में पादरी भ्रष्ट थे। पादरी यानी पुजारी, पुजारी जो ब्राह्मण हैं वो भ्रष्ट थे। कैसे कि उन्हें फ्रांसीसी क्रांति में वो अपनी अपनी मानते थे, जैसा वो कहते थे, जो जिसका अधिकार था वहाँ पर, जैसा वो कहते थे तो वैसा ही करा करते थे। जैसे कि देखिए इसमें लिखा है तथा पुजारी पाठ की बजाय पुजारी, पुजारी जो है उसे पूजा करनी चाहिए, पाठ करना चाहिए, वो पूजा पाठ की जगह राज दरबार में संयंत्र रहते थे, यानी सेवा करते रहते थे वहाँ पर रहकर। तीसरा है ये तो इसमें फोर तीसरा वाला है, फ्रांस के शासक निष्क्रिय, विलासी तथा निराकोश थे। तो फ्रांस के शासक जो थे निष्क्रिय यानी किसी के भाव को ना समझना, या कह सकते हो कि जैसे कि कोई निजी जाति की उन्हें परेशानी हो रही है तो उनको जो परेशानी का ना दे, नहीं देखते थे और अपने काम के लिए प्रयोग किया करते थे लोगों को, नीची जाति के लोगों को, और उन्हें सज़ा भी मिला करती थी। अब जो फोर वाला पॉइंट है कि राज दरबार के खर्चों में कोई कमी नहीं होती थी। अब उनके जो राज दरबार है उनमें खर्चों में कोई कमी नहीं हुआ करती थी। जब धन का अभाव होता तो शासन द्वारा नागरिकों पर टैक्स बढ़ा दिया जाता था। इन्हीं सभी क्रांति से फ्रांस की क्रांति का जन्म हुआ। तो देखिए जब राज दरबार में बराबर खर्च हुआ करता था और जब ख़त्म हो जाया करता था तो वहाँ के जो लोग हैं उन पर टैक्स बढ़ा दिया जाता था और जिससे जो है फ्रांस की क्रांति का जन्म हुआ। तो ये मैंने आपको चार इसके फ्रांसीसी क्रांति के क्या कारण थे तो ये मैंने आपको बता दिए हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।